आपने बोला और हमने सुन लिया। तो मुझे बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट किया था कि iPhone में जो reminders का ऐप है उसको कैसे यूज़ करना है उसका एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊं। तो ये वीडियो के एंड में आप कन्विंस हो जाओगे कि कितना पावरफुल है reminders का ऐप। अब हो सकता है आप एक प्रो हो iPhone में, लेकिन फिर भी मैं रिकमेंड करूंगा कि वीडियो एंड तक देखें, क्योंकि इस वीडियो में कुछ हिडन टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं आपको कुछ siri commands भी बताऊंगा रिमाइंडर से रिलेटेड जो आपको बिल्कुल मिस नहीं करने चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amit, welcome back to ologyntech in Hindi. It's time for technology. तो इस वीडियो में आपको मैं बेसिक से लेके एडवांस सारे ऑप्शंस दिखाने वाला हूं। अब reminders में जाए उसके पहले हम चलते हैं सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स के अंदर आपको आना है reminders के अंदर। reminders पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे सीरी एंड सर्च मिल जाता है। लैंग्वेज आप यहाँ पे सिलेक्शन कर सकते हो, लेकिन हम देखेंगे अकाउंट्स। तो अकाउंट्स पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप अपना आईक्लाउड अकाउंट या फिर माइक्रोसॉफ्ट एक्सचेंज या फिर याहू भी सेटअप कर सकते हो। लेकिन अगर आपने आईक्लाउड सेलेक्ट करके रखा होगा तो जितने भी reminders आपने सेट किए होंगे आपके iPhone में वो आपके आईपैड पे भी दिखेंगे, एप्पल वॉच पे भी दिखेंगे, एज वेल एज आपके मैकबुक पे भी दिख जाएंगे। तो इन my case जो reminders का जो अकाउंट है वो मैंने आईक्लाउड पे क्रिएट किया है। उसके बाद आपको आना है डिफॉल्ट लिस्ट पे। डिफॉल्ट लिस्ट में आपको कोई भी एक कैटेगरी सिलेक्ट करके रखनी है। इन my case मैंने इसको रिमाइंडर सिलेक्ट करके रखा हुआ है। उसके बाद आप जब बैक आओगे तो यहाँ पे आप टुडे नोटिफिकेशन को यहाँ से ऑन कर दीजिए। अब यहाँ पे आप अपने हिसाब से एक टाइम सेट कर सकते हो। तो जो टाइम आप यहाँ पे सेट करोगे बाय डिफॉल्ट आपको जो नोटिफिकेशन मिलेंगे वो इसी टाइम पे मिलेंगे। शो एज ओवर ड्यू को यहाँ से आपको ऑन कर देना है। एंड म्यूट नोटिफिकेशन का मतलब यही है कि अगर आपके कोई असाइन reminders है उनके नोटिफिकेशन आप यहां से ऑफ कर सकते हो, लेकिन बाकी सब reminders के अगर आपको नोटिफिकेशन ऑन या ऑफ करने हैं या फिर अगर आपको उसका रिंगटोन चेंज करना है तो उसके लिए आपको एक स्टेप बैक आना पड़ेगा यहाँ पे। उसके बाद आपको क्लिक करना होगा नोटिफिकेशंस में। नोटिफिकेशंस के अंदर आपको क्लिक करना है reminders पे। अब यहाँ पे आपको बाकी सारे चेंजेस करने, वेदर आपको नोटिफिकेशन अलाउ करने या नहीं करने, आपको लॉक स्क्रीन पे नोटिफिकेशन चाहिए कि नहीं, नोटिफिकेशन सेंटर में आपको ये reminders चाहिए कि नहीं, बैनर्स आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, साउंड सिलेक्ट कर सकते हो, बैजेस सिलेक्ट कर सकते हो। तो जो भी रिमाइंडर से रिलेटेड नोटिफिकेशन की सेटिंग्स है वो सारी आप यहां से कर सकते हो। अब ये तो हो गया एवरीथिंग अबाउट सेटिंग्स। अब चलते हैं हम reminders के ऐप में। तो reminders पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो सबसे ऊपर आपको जो मिलता है वो है स्मार्ट लिस्ट। ये ऑटो क्रिएट होके आपको दिखती है, लेकिन आपको जो चेंज करना है वो चेंजेस आपको यहाँ पे करने हैं। तो सबसे पहले हम एक लिस्ट क्रिएट कर देते हैं एंड वो करने के लिए आपको यहाँ पे ऐड लिस्ट का ऑप्शन मिल जाता है, उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप कोई भी इसको नाम दे देते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं ओलॉजी एंड टेक लिख लेता हूँ यहाँ पे। नेक्स्ट इसका मैं कलर यहाँ से सिलेक्ट कर सकता हूँ जो मैं ब्लू ही रखने वाला हूँ। इसके सिवा ये जो आइकन है वो भी मैं यहाँ से चेंज कर सकता हूँ एंड अगर मेरे को ये वाला आइकन नहीं चाहिए तो मैं कोई इमोजी भी यहाँ पे सेट कर सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल ये वाला इमोजी सेट कर लेता हूँ एंड यहाँ पे डन कर देते हैं इसको। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरी जो लिस्ट है वो क्रिएट हो चुकी है। अब आते हैं हम इस लिस्ट के अंदर एंड यहाँ पे आपको reminders को सेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो कोई भी नया रिमाइंडर क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है न्यू रिमाइंडर पे एंड उसके बाद आपका जो भी रिमाइंडर आपको यहाँ पे सेट कर देना है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ सब्सक्राइब टू my channel.
उसके बाद आपको जो भी मॉडिफिकेशंस करने हैं वो करने के लिए इस आई बटन पे क्लिक करना होगा। तो आई बटन पे आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप कोई भी नोट्स एडिशनल ऐड कर सकते हो अगर आप चाहो तो। प्लस यहाँ पे आपको यू आर एल भी ऐड कर सकते हो। तो जैसे यू आर एल के जगह पे मैं डाल देता हूँ एप्पल डॉट कॉम। इसके बाद जब मैं डन करूंगा तो यहाँ पे आपको वेबसाइट भी दिख जाएगी। प्लस इस पे क्लिक करके आप डायरेक्टली सफारी में ओपन कर सकते हो उस पर्टिकुलर वेबसाइट को। अब वापस चलते हैं इस रिमाइंडर्स के अंदर एंड यहाँ पे आपको वापस इस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आई बटन पे आप जब क्लिक करोगे तो मैं आपको बाकी के सारे ऑप्शंस दिखा देता हूँ। नंबर वन, यहाँ पे आप डेट सेट कर सकते हो। नंबर टू, यहाँ पे आप कोई टाइम भी सेट कर सकते हो। तो ये तो आपकी बेसिक रिक्वायरमेंट्स हो गई। प्लस आप इसको रिपीट भी कर सकते हो यहाँ से, वेदर आपको नेवर करना है या फिर आप एवरी आवर इस रिमाइंडर को रिपीट करवाना चाहते हो, या फिर अगर आप इसको डेली या फिर वीकली या मंथली करना चाह रहे हो तो वो सेटिंग्स आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। एंड अगर आपको इनमें से कोई ऑप्शन नहीं भी चूज करना है तो आप यहाँ से कस्टम भी आके कर सकते हो। कस्टम में आने के बाद अगर आपने यहाँ पे आवरली कर दिया होगा तो आप यहाँ से एवरी आवर भी ये सिलेक्शन कर सकते हो या फिर every two hours, three hours, four hours भी कर सकते हो। तो आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से ये सिलेक्शन आप कर सकते हो। फिलहाल इन my case में इसको मंथली कर देता हूँ। एंड रिपीट का भी एक ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलता है, आप रिपीट फॉर एवर भी कर सकते हो या फिर एंड रिपीट डेट भी कर सकते हो कि उस डेट तक ही ये वाला रिमाइंडर रिपीट होता रहेगा। फिलहाल हम इसको रिपीट फॉर एवर करते हैं। एक स्टेप वापस आते हैं एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है लोकेशन का। तो जैसे मैं लोकेशन को टॉगल ऑन कर दूंगा तो यहाँ पे मेरे को बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। मैं अपना करंट लोकेशन भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकता हूँ, मैं होम भी सिलेक्ट कर सकता हूँ, या फिर अगर गेटिंग इन और गेटिंग आउट करूंगा तो यहाँ पे मेरे को वो ऑप्शन मिलेगा, that is अगर ये वाला फोन मेरा मेरे कार के साथ कनेक्ट होता है तब मेरे को कौन सा रिमाइंडर आना चाहिए, वो मैं सिलेक्शन यहाँ से कर सकता हूँ। तो कितनी बार ऐसे कुछ रिमाइंडर्स भी होते हैं जो हमको तभी याद करने हैं जब हम घर से बाहर निकल रहे हैं या फिर हम कार में जैसे बैठ रहे हैं तभी मेरे को वो वाला रिमाइंडर चाहिए, तो तब ये वाला ऑप्शन बहुत काम आएगा। लास्ट आपको यहीं पे एक ऑप्शन मिल जाता है कस्टम का। कस्टम पे आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप कोई भी लोकेशन भी ऐड कर सकते हो एंड प्लस इस लोकेशन का अगर आपको रेडियस चेंज करना है तो इस डॉट को आपको ड्रैग करना है टुवर्ड्स आउट या टुवर्ड्स इन। तो जितना छोटा रेडियस आप करोगे क्रिएट, उतने रेडियस में जब आप एंटर करोगे तभी आपको ये रिमाइंडर एक नोटिफिकेशन देगा। तो जैसे फॉर एग्जांपल आप कोई मॉल के पास में हो एंड आपको वो नोटिफिकेशन तभी चाहिए जब आप मॉल के अंदर एंटर हो, तो आपको वो मॉल यहाँ से सिलेक्ट कर देना है एंड उस मॉल का आपको रेडियस यहाँ पे जैसे आप छोटा करते जाओगे उस लोकेशन पे आप जब एंटर होगे तभी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अब नेक्स्ट आपको यहाँ पे जो ऑप्शन मिलता है वो मेरा पर्सनल फेवरेट ऑप्शन है, that is when messaging. तो कितनी बार ये होता है कि अगर आप किसी को मैसेज कर रहे हो और आपको तभी आपको एक रिमाइंडर चाहिए कि आपको कुछ और मैसेज में ऐड करना है, तो उसके लिए सबसे पहले आपको when messaging पे टिक मार्क कर देना है। उसके बाद आपको चूज पर्सन पे क्लिक करके उस कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट कर देना है। तो फॉर एग्जाम्पल मेरा एक कॉन्टैक्ट है एडी, उसको मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया है एंड उसके बाद मेरे को यहाँ पे डन कर देना है। अब अगली बार जब भी मैं इस कॉन्टैक्ट को कोई भी मैसेज भेजने की ट्राई करूंगा तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक नोटिफिकेशन मेरा आ चुका है। तो ये नोटिफिकेशन मेरे को याद कराएगा कि जब इस कॉन्टैक्ट को मैं मैसेज कर रहा हूँ तो मेरे को और क्या एडिशनल मैसेजेस करने हैं या फिर और क्या काम है मेरे को इस कॉन्टैक्ट से। इसके सिवाय और भी कुछ ऑप्शन है वो देखने के लिए अगेन आपको यहाँ पे आई बटन में आना होगा एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है फ्लैग का, that is इस पर्टिकुलर रिमाइंडर को मैं फ्लैग भी कर सकता हूँ, इसकी प्रायोरिटी भी यहाँ से मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ जिसको मैं हाई कर देता हूँ। लिस्ट में यहाँ से चेंज कर सकता हूँ, that is अगर मेरे को इसको ologyntech के लिस्ट से हटा के reminders में डालना है तो वो भी यहाँ से मैं कर सकता हूँ। एक बार आपने सारे ऑप्शन सिलेक्ट कर लिए हो उसके बाद आपको डन क्लिक कर देना है। तो अब आप देख सकते हो कि जो भी कंडीशंस मैंने यहाँ पे डाली है वो सारी कंडीशंस आप यहाँ पे देख सकते हो। अब आगे बढ़ने से पहले अगर ये वाला वीडियो आपको थोड़ा भी इंफॉर्मेटिव लग रहा है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। ये एक छोटा सा टोकन है आप लोगों का फॉर my efforts. अब से फॉर एग्जाम्पल आपने एक और रिमाइंडर सेट किया है एंड इस रिमाइंडर को आपने नाम दिया है शॉपिंग। तो शॉपिंग पे क्लिक करने के बाद अब आप जब आई बटन पे आओगे तो बाकी सारे ऑप्शंस मैं आपको यहाँ पे दिखा चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे आपको एक एडिशनल ऑप्शन मिल जाता है that is सब टास्क। तो सब टास्क में आने के बाद आप ऐड reminders आप कर सकते हो यहाँ से एंड यहाँ पे मैं कुछ और आइटम्स ऐड कर देता हूँ, फॉर एग्जांपल परफ्यूम। नेक्स्ट मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ वैसलीन, उसके बाद मैं लिख लेता हूँ फॉर एग्जांपल डिओड्रेंट। तो अब आप देख सकते हो कि मैंने तीन सब टास्क यहाँ पे क्रिएट कर लिए। अब जब मैं बैक आके यहाँ पे डन करूंगा तो आप देख सकते हो शॉपिंग का एक मेन रिमाइंडर मेरा सेट हो चुका है एंड उनके नीचे एक सब टास्क भी मेरा ऐड हो चुका है। अब जैसे जैसे ये चीजें मैं परचेज करता जाऊंगा तो यहाँ पे मैं इंडिविजुअल इनको टिक मार्क भी कर सकता हूँ, या फिर अगर मेरी सारी लिस्ट कंप्लीट हो चुकी है तो डायरेक्टली यहाँ से शॉपिंग पे जब मैं क्लिक करूंगा तो मेरे सारे reminders टिक हो जाएंगे। अब ये तो हो गया अबाउट सब टास्क, लेकिन अगर फॉर एग्जांपल मेरे को जो वैसलीन खरीदनी है उसका मेरे को पिक्चर भी ऐड करना इस रिमाइंडर के अंदर, तो उसके लिए मैं जैसे वैसलीन पे आऊंगा यहाँ पे मेरे को आई बटन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे मेरे को नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐड इमेज। अब ऐड इमेज में मेरे को तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। ऑफकोर्स मैं फोटो लाइब्रेरी से पिक्चर यहाँ से ऐड कर सकता हूँ, या फिर मैं कोई स्कैन डॉक्यूमेंट भी यहाँ से ऐड कर सकता हूँ एंड लास्टली मैं टेक फोटो कर सकता हूँ। तो जैसे मैंने टेक फोटो पे क्लिक किया उसके बाद फॉर एग्जांपल ये वाला वैसलीन है जो मुझे खरीदना है तो मेरे को इसका पिक्चर ले लेना है। तो जैसे इसका मैं पिक्चर ले लूंगा उसके बाद मैं यूज फोटो पे क्लिक करूंगा। अब होगा ये कि ये वैसलीन के साथ एक पिक्चर ऐड हो चुका है। अब मैं जैसे यहाँ पे डन करता हूँ तो आप देख सकते हो कि वैसलीन के बाजू में एक पिक्चर यहाँ पे एडेड है। तो नेक्स्ट टाइम मैं जब शॉपिंग करने जाऊंगा एंड अगर मुझे वैसलीन खरीदनी है तो मेरे को सिर्फ इतना ही करना है कि यहाँ पे आके एक बार पिक्चर चेक कर लेना है। अब नेक्स्ट चीज जो मैं आपको यहाँ पे बताना चाह रहा हूँ वो ये कि जैसे आपने कोई भी न्यू रिमाइंडर सेट किया है, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे हेलो लिख लेता हूँ एंड यहाँ पे नीचे आपको कुछ ऑप्शन मिल जाते हैं। That is first है कैलेंडर। कैलेंडर पे क्लिक करने के बाद आप टुडे भी सिलेक्ट कर सकते हो या फिर अगर आपको टुमारो सिलेक्ट करना है तो वो भी आप कर सकते हो। तो आपको इंडिविजुअली आई में जाके वो टाइम सेट नहीं करना है तो आप यहाँ से डायरेक्टली कर सकते हो। एंड यही चीज आप लोकेशन के लिए भी कर सकते हो, यहाँ से इस रिमाइंडर को फ्लैग भी कर सकते हो एंड अगर आप चाहो तो यहीं से डायरेक्टली आपको पिक्चर को ऐड भी कर सकते हो। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि कोई भी रिमाइंडर अगर आपका कंप्लीट हो जाता है तो आपको सिर्फ इतना ही करना है कि इसको यहाँ से टिक कर देना है। जैसे आप टिक करोगे तो कुछ ही देर में ये वाला रिमाइंडर हाइड हो जाएगा।
एंड अगर आपको हिडन reminders वापस एक्सेस करने हैं तो आपको यहाँ पे जो ट्रिपल डॉट दिख रहा है इस पे आप जैसे क्लिक करोगे तो शो कंप्लीटेड पे क्लिक करने के बाद आपको वो रिमाइंडर वापस देखने को मिल जाएगा। इसके सिवाय आपको ट्रिपल डॉट में कुछ एडिशनल ऑप्शन भी मिल जाते हैं। For example name and appearance आप सिलेक्ट कर सकते हो, that is जो नाम मैंने इस लिस्ट का दिया था वो यहाँ से मैं चेंज कर सकता हूँ। शेयर लिस्ट पे मैं बाद में आता हूँ, लेकिन सिलेक्ट reminders पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मैं मेरे reminders को सिलेक्ट करके उनको डायरेक्टली यहाँ से डिलीट भी कर सकता हूँ, या फिर उनका मैं यहाँ पे टाइम भी सेट कर सकता हूँ कौन से टाइम पे मेरे को ये reminders आने चाहिए, या फिर ट्रिपल डॉट पे क्लिक करने के बाद उनको मैं एक साथ मार्क एज कंप्लीटेड या फिर फ्लैग भी कर सकता हूँ। तो ये ऑप्शन आपको तब यूज करना है जब आपको मल्टीपल reminders के ऊपर कोई भी एक्शन लेना हो। एंड लास्टली ट्रिपल डॉट पे क्लिक करने के बाद ये पूरी लिस्ट आप यहीं से डिलीट भी कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं शेयर लिस्ट की। तो शेयर लिस्ट के लिए सबसे पहले हम बैक आते हैं और एक और यहाँ पे लिस्ट क्रिएट कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल इसका मैं नाम लिख लेता हूँ ग्रोसरीज। इसका एक अच्छा सा आइकन सिलेक्ट कर देते हैं एंड यहाँ पे मैं इसको कलर दे देता हूँ रेड। उसके बाद इसको डन कर देते हैं। अब आते हैं इस पर्टिकुलर लिस्ट के अंदर एंड वापस इस ट्रिपल डॉट पे हम जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है शेयर लिस्ट का। शेयर लिस्ट पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो अब ये वाली लिस्ट आप मल्टीपल लोगों के साथ शेयर कर सकते हो, वेदर आप मैसेजेस के थ्रू शेयर करना चाह रहे हो, व्हाट्सएप के थ्रू, मेल के थ्रू या फेसबुक के थ्रू। लेकिन याद रखना है जिसके साथ भी आप अपनी लिस्ट शेयर करना चाहते हो उन सब के पास iOS thirteen के बाद का कोई भी iOS होना चाहिए। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं मैसेजेस सिलेक्ट करता हूँ यहाँ पे एंड यहाँ पे मेरे को उस रिसीवर का नाम ऐड कर देना है। फॉर एग्जाम्पल मैंने एडी सिलेक्ट कर दिया एंड यहाँ पे मैं इसको सेंड कर देता हूँ। अब आप देख सकते हो कि जो ग्रोसरीज का जो लिस्ट है वो मेरा एक कॉन्टैक्ट है एडी करके, उसके साथ शेयर हो रहा है। तो कहने का मतलब अब यहाँ पे जो भी reminders मैं ऐड करूंगा वो मैं भी एक्सेस कर पाऊंगा, एज वेल एज एडी भी इसको एक्सेस कर पाएगा। तो जैसे मैं यहाँ पे एक रिमाइंडर ऐड कर देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं मिल्क लिख लेता हूँ क्योंकि ये ग्रोसरीज की कैटेगरी है एंड यहाँ पे मेरे को आई बटन मिल रहा है। आई बटन में क्लिक करने के बाद अब मेरे को एक नया ऑप्शन मिल जाएगा, that is assign reminder. Assign reminder पे क्लिक करने के बाद अब मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ किसको मेरे को असाइन करना है एंड जैसे मैं असाइन करूंगा उस पर्सन को तो उस पर्सन को एक नोटिफिकेशन आएगा कि ये वाला जो काम है वो उसको असाइन किया गया है। एंड यहाँ पे बाजू में आपको पिक्चर दिखेगा जिसका मतलब ये है कि ये वाला जो काम है इस पर्सन को असाइन किया गया है। अब अगर इनमें से कोई भी रिमाइंडर का लोकेशन मेरे को चेंज करना है तो मेरे को इतना ही करना है, इस रिमाइंडर के ऊपर लॉन्ग प्रेस करना है एंड उसके बाद मैं इसको ड्रैग करके कोई और जगह पे भी लेके जा सकता हूँ, या फिर अगर मेरे को उसको शॉपिंग के अंदर डालना है तो वो भी मैं यहाँ से कर सकता हूँ। तो एक तो तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका ये भी है कि इसको मैं जैसे ड्रैग करूंगा तो आप यहां से देख सकते हैं आउटडेंट, that is outdent जैसे मैं क्लिक करूंगा तो ये वो लिस्ट से बाहर आ चुका है एंड अगर मेरे को इस लिस्ट के अंदर वापस इसको लेके जाना है तो मैं इसको इंडेंट कर दूंगा। इसके सिवा इस रिमाइंडर को अगर मैं लेफ्ट साइड ड्रैग करता हूं तो यहां से मैं इसको डिलीट भी कर सकता हूं, अनफ्लैग भी कर सकता हूं, एज वेल एज डिटेल्स में आके मैं सारे सेटिंग्स यहां से भी चेंज कर सकता हूं। अब से फॉर एग्जाम्पल बाय मिस्टेक कोई रिमाइंडर यहां से मैंने डिलीट कर दिया है तो इसको मैं वापस भी लेके आ सकता हूं either by shaking the phone या फिर मैं तीन फिंगर से यहाँ पे डबल टैप भी करूंगा तो ये वाला रिमाइंडर मेरा वापस आ जाएगा। मैं आपको वापस एक बार दिखा देता हूँ। ये वाला रिमाइंडर बाय मिस्टेक मैंने यहाँ से डिलीट कर दिया है एंड उसके बाद मेरे को इतना ही करना है कि इन तीन फिंगर से मेरे को डबल टैप करना है। तो जैसे मैं डबल टैप करूंगा आप देख सकते हो ये वाला रिमाइंडर वापस आ चुका है। अब एक फेवरेट ट्रिक मैं आपको दिखा देता हूँ एंड उसके लिए सपोज मैं कोई मेल के अंदर हूँ एंड मेल के अंदर मेरे को कोई भी टास्क असाइन किया है। फॉर एग्जाम्पल मेरे को ये मेल आया एंड उसमें मेरे को बताया गया कि pickup gym equipments on the way. तो मेरे को इतना ही करना है कि इस वाले मैसेज को यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। जैसे मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर दूंगा उसके बाद यहाँ पे मेरे को ऑप्शन मिल जाता है शेयर का। शेयर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा रिमाइंडर्स का। रिमाइंडर्स आप जैसे सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे एक रिमाइंडर आप ऐड कर सकते हो। तो जैसे मैं इसको ऐड करूंगा एंड उसके बाद मैं आता हूँ रिमाइंडर्स के अंदर, तो आप देख सकते हो कि रिमाइंडर क्रिएट हो चुका है एंड उसमें जो भी इंस्ट्रक्शंस मेरे को दिए गए थे वो यहाँ पे ऐड हो चुके हैं। एंड प्लस अगर मेरे को उसी ईमेल को एक्सेस करना है तो यहीं से डायरेक्टली मैं कर सकता हूँ। तो जैसे मैं इस ईमेल पे क्लिक करूंगा तो ईमेल के ऊपर मैं डायरेक्टली पहुंच जाऊंगा। तो ये वाला ट्रिक आपको तब काम आएगा जब आपको कोई भी टास्क असाइन किया गया है ओवर एन ईमेल। अब ये तो हो गया एवरीथिंग अबाउट रिमाइंडर्स, लेकिन कुछ सीरी commands भी है जो बहुत ही इंटरेस्टिंग है एंड आपको बिल्कुल ही मिस नहीं करने चाहिए। तो सबसे पहले जो सीरी कमांड है उसमें आपको ये बोलना है remind me at ten A M to take my keys.
Okay. Added.
तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे वो रिमाइंडर ऐड भी हो चुका है एंड साथ में एक टाइम भी असाइन हो चुका है। नेक्स्ट सीरी कमांड है add cheese to my groceries list.
Done.
तो अब आप जैसे अपनी ग्रोसरीज की लिस्ट में आओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि चीज उस पर्टिकुलर लिस्ट में डायरेक्टली ऐड हो चुकी है। नेक्स्ट कमांड है remember to take my umbrella when I leave home. तो आप देख सकते हो यहाँ पे वो रिमाइंडर ऐड भी हो चुका है एज वेल एज उसका लोकेशन भी यहाँ पे असाइन हो चुका है। अब नेक्स्ट अगर मेरे को मेरी ग्रोसरीज की लिस्ट रीड करवानी है सीरी के पास से, तो उसके लिए मेरे को कमांड बोलना है read my groceries list.
There are two reminders on your groceries list. Milk, cheese.
तो आप देख सकते हो ग्रोसरीज की लिस्ट यहाँ पे पॉपअप भी हो चुकी है एंड प्लस वो आपको रीड आउट भी करके दे रहा है कि क्या क्या आइटम्स ग्रोसरीज के लिस्ट में एडेड है। नेक्स्ट जो सीरी कमांड है उसमें आप सीरी को ये बोल सकते हो remind me when I get home to check email.
Okay. Added.
तो आप देख सकते हो यहाँ पे चेक ईमेल करके एक रिमाइंडर सेट हो चुका है as well as arriving at home. तो आपका जो होम का लोकेशन वो भी यहाँ पे ऐड हो चुका है। अगला जो सीरी कमांड है वो अगेन मेरा पर्सनल फेवरेट है एंड उसके लिए आपको बोलना है remind me to call A D when I get in my car.
Okay.
तो आप देख सकते हो ये वाला रिमाइंडर सेट भी हो चुका है एंड ये तभी आपको रिमाइंड करेगा जब आपका फोन आपके कार से कनेक्ट हो जाएगा। अब से फॉर एग्जांपल आप कोई मेल पढ़ रहे हो एंड आपको ये ईमेल बाद में पढ़ना है तो उसके लिए आपको एक कमांड बोलना पड़ेगा remind me about this email tomorrow.
Done.
तो आप देख सकते हो जो भी सब्जेक्ट होगा उस ईमेल का वो यहाँ पे ऐड हो चुका है एंड ईमेल की लिंक भी यहाँ पे ऐड हो चुकी है एंड ये रिमाइंडर आपका ऑटोमेटिकली रिमाइंडर्स में क्रिएट हो जाएगा। एंड यही चीज आप सफारी के लिए भी कर सकते हो। तो फॉर एग्जाम्पल सफारी में कोई वेबसाइट में एक्सेस कर रहा हूँ तो यहाँ पे मेरे को इतना ही कमांड बोलना है रिमेंबर this website, तो वो रिमाइंडर्स में ऐड हो जाएगा।
Okay.
या फिर आप ये भी बोल सकते हो remind me this tomorrow at ten A M.
Done.
तो इन बोथ the cases आपकी जो भी वेबसाइट की लिंक है वो यहाँ पे रिमाइंडर में ऐड हो चुकी है एंड प्लस यहाँ पे एक टाइम भी सेट हो चुका है इस रिमाइंडर के लिए। तो मेरे हिसाब से आपके रिमाइंडर्स को और भी ज्यादा पावरफुल बनाने के लिए आपको ये सारे सीरी कमांड जरूर यूज करने चाहिए। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो के लिए। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा है तो लाइक एंड शेयर जरूर करें एंड अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो एंड पास में आपको जो बेल आइकन मिल रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करें। देखते रहिए ology tech in hindi और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।